हेलो दोस्तों, आज बनाएँगे एक कप पोहे से इतना टेस्टी नाश्ता कि इसे खाएँगे तो बस खाते ही रह जाएँगे। इसको बनाने के लिए ये बारीक वाला पोहा लिया है, आप चाहे तो मोटा वाला पोहा भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे पानी और पानी डालकर इसे हमें दो कप पानी डालेंगे और अच्छे से धुल देंगे। इसका पानी हमें तुरंत ही निकाल देना है, इससे जो भी गंदगी डस्ट होगी वो अच्छे से निकल जाएगी। इस तरीके से हमें पोहे को धुलकर छोड़ देना है, इससे पोहा फूल भी जाएगा। अब यहाँ पे उबले हुए हमने चार आलू लिए हैं, उनको हमें बारीक वाले ग्रेटर से कद्दूकस करना है। इससे जो नाश्ता बनेगा वो बहुत ही अच्छा बनेगा और इसमें कोई गांठें या गुठलियाँ नहीं होंगी अगर आप इस तरीके से कद्दूकस करेंगे। तो हमने यहाँ पे इस तरीके से चारों आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। आलू बढ़िया से कद्दूकस होते हैं तो ये नाश्ता एकदम बढ़िया परफेक्ट बनकर तैयार होता है। आलू बढ़िया से कद्दूकस हो गए हैं। अब इसमें डालेंगे मसाले, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, साथ में डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ज़ीरा, कच्चा जीरा डालेंगे, साथ में डालेंगे अमचूर पाउडर और इसमें डालेंगे अदरक और हरा मिर्च। अदरक को ग्रेट कर लिया है, अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। हरा धनिया डालेंगे। अब जो हमने पोहा को सोख करके रखा था वो डाल देंगे। जब तक हमने आलू को कद्दूकस किया तब तक पोहा भी अच्छे से फूल गया है। देखिए कुछ इस तरीके से। अब हमें सारी चीज़ों को हाथों से बढ़िया से मिलाना है ताकि एक इसका डो जैसा बनकर तैयार हो जाए। तो इस तरीके से हमें इसको बढ़िया से मिलाना है और ये देखिए एकदम परफेक्ट बढ़िया से इस तरीके से जैसे हम आटा लगाते हैं ना, वैसे ही हमें इसका डो जैसा बनाना है। ऐसे साथ में ये मसाले और सारी चीज़ें आपस में बढ़िया से मिल जाएँगी। और इसका डो जैसा बना लिया है। आप कोई भी इस तरीके का केक टिन हो या कोई इस तरीके का बर्तन हो, उसमें इसे हम ना अच्छे से सेट कर दें। इससे इसके पीस बहुत ही अच्छे से निकल आएँगे। बढ़िया से इसे सेट कर देंगे, या तो पैचुला से या फिर हाथों से इस तरीके से दबाते हुए हमें इसे अच्छे से सेट कर देना है। अगर समय है तो इसे आप फ्रिज में रख सकते हैं इसे सेट होने के लिए, अगर नहीं समय है तो आप इसी तरीके से बना सकते हैं। ऊपर से इसमें थोड़े से सफ़ेद तिल डाल देंगे ताकि ये दिखने में भी बहुत ही अच्छा लगने लगे। तो इस तरीके से तिल डालकर इसे थोड़ा सा पैचुला से दबा देंगे ताकि ये तिल भी अच्छे से सेट हो जाए। तिल डालने से देखिए कितना अच्छा दिखने में लगने लगा है ये नाश्ता। तो बस ये अच्छे से सेट हो गया है, बढ़िया से इसे दबाते हुए सेट कर लिया है। अब इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे बढ़िया से।
इस तरीके से इसे थोड़ा सा डैप डैप करेंगे और ये देखिए बढ़िया से आसानी से निकल आता है। अब इसे ना मनपसंद पीस में कट कर लेना, जैसे पीस आपको पसंद हो, छोटे बड़े, जिस तरीके से आप इनको खाना चाहते हैं, जिस तरीके से ये अच्छे लगे उस तरीके से कट कर लीजिएगा। होली और रमज़ान का टाइम चल रहा है तो ऐसे में आप इस नाश्ते को बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगेगी खाने में। इस तरीके से कट कर लिया और इनको थोड़ा सा सेट कर लेंगे इस तरीके से निकाल कर हाथों से, ताकि जो ये क्रैक्स दिख रहे हैं ना साइड में वो एकदम बंद हो जाए। तो इस तरीके से इसे सेट कर लेंगे। अब यहाँ पे एक हमने बाउल लिया है और बाउल में डालेंगे आधा कप गेहूं का आटा। अब इसमें डालेंगे थोड़े से मिर्च मसाले जो कि इसका फ्लेवर बढ़ा दे। एक चम्मच डालेंगे तिल, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। चौथाई चम्मच नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, ज़ीरा डालेंगे, साथ में चिली फ्लेक्स डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। बस इतने से मसाले डालेंगे, इसका इतने में ही टेस्ट अच्छा आ जाएगा। अब सारी चीज़ों को एक बार मिला देंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका थिक बैटर तैयार करना है। ना ही बहुत पतला और ना ही बहुत गाढ़ा, हमें एकदम थिक सा ही बैटर चाहिए। तो आधा कप गेहूं के आटे में एक से डेढ़ कप पानी यूज़ हो जाता है, क्योंकि पानी अच्छे से सोखता है गेहूं का आटा। इस तरीके से हमें इसकी थिकनेस रखनी है और जो हमने नाश्ता बनाकर रखा उसका एक पीस इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से कोट कर देंगे। बस बढ़िया से एकदम कोट हो गया है। अब यहाँ पे तेल को गरम कर लिया है और बस इसमें डाल देंगे। एक एक पीस कोट करते जाएंगे और इसमें डालते जाएंगे। बहुत ही जल्दी से फटाफट से ये बनकर तैयार हो जाता है। होली में मेहमानों को खिला सकते हैं या फिर इफ्तार या सहरी में भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक इन्हें अच्छे से सेकना है और जब इनमें बढ़िया सा कलर आ जाए, क्रिस्पी हो जाए तो बस इन्हें निकाल लेना और इन्हें आप सर्व करिएगा इतनी मनपसंद चटनी, सॉस, चाय किसी के साथ। बहुत ही ये बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार होता है और इस धनिया पुदीने की चटनी के साथ ये एकदम परफेक्ट जाता है। बहुत ही सॉफ्ट, ऊपर से क्रिस्पी करारा और अंदर से एकदम सॉफ्ट सा ये नाश्ता बनकर तैयार हो जा होता है, जो कि दिखने में तो खूबसूरत है ही, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको भी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो।